Hey friends, welcome to my YouTube channel Easy Solution Motorsports में bajaj chetak के बारे में दो तीन क्वेश्चन थे जो इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन था कि bajaj chetak में दो बैटरी क्यों दी गई है। दूसरा क्वेश्चन था कि अगर हम आगे की जो लाइट है, रनिंग लाइट, वो बंद कर देते हैं तो क्या chetak की रेंज बढ़ जाएगी। और तीसरा क्वेश्चन था कि अगर ऑक्सिलरी बैटरी जो आती है सेकेंडरी छोटी बैटरी, वो ख़राब हो जाए तो bajaj chetak है वो चलेगा कि नहीं चलेगा। तो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my YouTube channel. अब bajaj chetak में दो बैटरी हमें देखने को मिलती है। एक ऑक्सिलरी बैटरी है जो फोर एल बी की लगी हुई हमें देखने को मिलती है, और दूसरी बैटरी लिथियम आयन बैटरी होती है जो 2.9 किलोवाट की bajaj chetak में आती है। अब जो 2024 में लॉन्च हुआ है उसमें 3.2 किलोवाट की बैटरी हमें देखने को मिलती है। अब दोनों बैटरी है वो अलग-अलग वर्क करती है, तो दोनों की वर्किंग में समझाऊंगा। सबसे पहले मैं ऑक्सिलरी बैटरी की बात करूं तो ऑक्सिलरी बैटरी से पूरा डिजिटल मीटर हमें रनिंग में देखने को मिलता है। ऑक्सिलरी बैटरी से डिजिटल मीटर, आगे की हेडलाइट, आगे की हेडलाइट में जो रनिंग लाइट होती है वो, और अपर डिपर हम करते हैं वो, दोनों हेडलाइट ऑक्सिलरी बैटरी पर चलती है, फोर एल बी बैटरी। तो उसमें ये क्वेश्चन का भी आंसर आ गया कि रात में जब हम चलाते हैं bajaj chetak हेडलाइट चालू करके तो क्या रेंज कम हो सकती है? तो नहीं, कम नहीं होगी, क्योंकि वो ऑक्सिलरी बैटरी जो फोर एल बी लगी हुई मिलती है उससे चलती है। साइड लाइट, टेल लाइट, सभी electric, electronic function auxiliary battery पे चलते हैं। इलेक्-, इलेक्ट्रिक जो जितने कंपोनेंट है उसमें सब ऑक्सिलरी बैटरी पे चलते हैं। तो आपको क्वेश्चन होगा कि लिथियम आयन बैटरी पर क्या चलता है, तो वो भी मैं बता देता हूँ। लिथियम आयन बैटरी जो 2.9 किलोवाट की लगी हुई हमें bajaj chetak में मिलती है, इससे मेन तीन कंपोनेंट ही चलते हैं, जिसमें पहला है मोटर। जो मोटर आती है मेन जो टायर को घुमाती है वो लिथियम आयन बैटरी पर चलती है। दूसरा है बैटरी का जो फैन आता है कूलिंग करने के लिए, वो लिथियम आयन बैटरी पर चलता है। जो बैटरी आती है 2.9 किलोवाट की, वो जब भी चार्जिंग करते हैं या हम रनिंग करते हैं तो गर्म होती है, तो उसको कूलिंग करने के लिए उसमें फैन दिया गया है, वो फैन लिथियम आयन बैटरी पर चलेगा। और तीसरा एसी टू एसी कन्वर्टर हमें देखने को मिलता है मॉडम, वो लिथियम आयन बैटरी पर चलता है। वो ये तीनों चीज़ ही लिथियम आयन बैटरी पर चलती है। दूसरी सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है वो ऑक्सिलरी बैटरी पर चलते हैं। तो आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मैंने दे दिए कि क्या रनिंग लाइट चालू करके हम bajaj chetak चला सकते हैं तो रेंज कम होगी, नहीं कम होगी, क्योंकि वो ऑक्सिलरी बैटरी पर चलता है। अगर ऑक्सिलरी बैटरी ख़राब हो चुकी तो हम चला सकते हैं bajaj chetak, नहीं चला सकते, क्योंकि सा-, क्योंकि सारे इलेक्ट्रिक कंपोनेंट ऑक्सिलरी बैटरी पर चलते हैं। उसके बाद आपके दिमाग में ये क्वेश्चन होगा कि ऑक्सिलरी बैटरी कैसे चार्ज होती है, क्योंकि लिथियम आयन बैटरी तो हम चार्ज करते हैं, पर ऑक्सिलरी बैटरी अलग से हम चार्ज नहीं करते। तो ये भी मैं बता दूं कि ऑक्सिलरी बैटरी है ऑटोमेटिक लिथियम आयन बैटरी से चार्ज होती है। एवरी दो ओवर में ऑटोमेटिक लिथियम आयन बैटरी है वो ऑक्सिलरी बैटरी को पावर सप्लाई करती है और फुल चार्ज रखती है। In case lithium ion battery आपकी डेड हो, हो चुकी है, उसके बाद ऑक्सिलरी बैटरी डेड होगी। तो आप अगर आपकी लिथियम आयन बैटरी चार्ज है तो ऑक्सिलरी बैटरी भी चार्ज ही रहेगी। और ऐसे ही I hope मैंने सारे आपके डाउट है वो क्लियर कर दिए। अभी भी आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. Thank you.